Welcome to the Shopify Dropshipping Blueprint introductory video. Course purchase करने से पहले इस वीडियो को अपने लाजमी एंड तक देखना है, इसमें आप ही का फ़ायदा है, ठीक है। तो चलें जी बिस्मिल्लाह करते हैं। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, मेरा इंट्रोडक्शन। तो जी मैंने अपनी एंटरप्रेन्योरशिप की जो जर्नी थी वो स्टार्ट की थी अराउंड 2015। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की वजह से मुझे बिटकॉइन के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था, उसकी वजह से मैं क्रिप्टो ट्रेडिंग के अंदर एंटर हुआ और काफ़ी सक्सेसफुली उसको मैं ट्रेड किया। लेकिन लेटर ऑन मैंने रियलाइज़ किया कि इसके अंदर जो मंथली कंसिस्टेंट प्रॉफिट्स हैं वो बनाना थोड़ा डिफ़िकल्ट है। Basically it's all about jackpots. उस टाइम पर क्रिप्टो के अंदर इतना वॉल्यूम नहीं था और पोलोनिक्स के ऊपर हम लोग ट्रेड किया करते थे। तो ट्रेडिंग जो है वो भी मुझे काफ़ी फैसिनेट करती थी और उसके ऊपर मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी की। लेटर ऑन मैंने फिर फॉरेक्स ट्रेडिंग में आ गया ताकि एक मंथली कंसिस्टेंट इनकम को जनरेट कर सकूं। उसमें भी काफ़ी मेहनत की, अपने काफ़ी ज़्यादा मैंने ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर्स बनाए, ऑटोमेटिक उसको कर दिया फुली। लेकिन आ, कुछ अरसे बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये आ, मेरे जो रिलीजियस बिलीफ्स हैं उसके साथ कोइंसाइड करना शुरू हो गया। तो अब जो चीज़ आपको हल्की सी खटक भी जाए, ठीक है, तो उस पर फिर एज अ मुस्लिम आपको एक्ट करना चाहिए। इसका मतलब है कि उसके अंदर कोई ना कोई मसला है ज़रूर। मैंने काफ़ी रिसर्च की, लेकिन लेटर ऑन मैंने ये रियलाइज़ किया कि इसको फॉरेक्स ट्रेडिंग को टोटली क्विट किया जाए। साथ ही साथ फिर मेरा अमेज़ोन के अंदर इंटरेस्ट डेवलप हो गया, तो प्राइवेट लेबल के अंदर मैंने आ, अपना ब्रांड लॉन्च किया, उसके ऊपर भी काफ़ी मेहनत की, काफ़ी स्ट्रगल की और अब जो है वो यूके का ये आप कह लो कि एक टॉप ब्रांड है, ठीक है। तो इंशाल्लाह उसका भी कोर्स जो है वो काफ़ी हद तक रेडी है और उसकी भी पूरी डिटेल वीडियोस जो हैं वो रेडी हैं, लेटर ऑन शेयर की जाएंगी वो, ठीक है। तो जब प्राइवेट लेबल की सक्सेस मुझे मिली और अमेज़ोन का काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मुझे मिल चुका था, वहाँ से मुझे अंदाज़ा हुआ कि क्यों ना एक साइड आपकी एक सोर्स ऑफ इनकम हो जाए, ठीक है, ताकि जो मेरे जो प्राइवेट लेबल के जो प्रॉफिट्स हैं उनको थोड़ा सा सर्कुलेशन के अंदर लाया जाए। तो फिर जी Shopify की ड्रॉप शिपिंग जो जर्नी है वो स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब चूँकि मेरा अमेज़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस था आ, तो इस वजह से मेरे लिए काफ़ी ईजी था Shopify dropshipping को करना, ठीक है, और पूरा जो प्रोसेस है उसको समझना और उसको अपने तरीके से करना प्रैक्टिकली, ठीक है। तो फिर अभी मेरे अभी अल्हम्दुलिल्लाह कोई तकरीबन एट स्टोर्स हैं, ठीक है, जिसमें से कुछ ब्रांड स्टोर्स हैं, कुछ जनरल स्टोर्स हैं, ठीक है, और काफ़ी स्केल हुई हुई हैं, जिसमें तकरीबन थ्री थ्री स्टोर्स जो हैं वो सेवन फिगर्स पर हैं। बाकी जो स्टोर्स हैं वो around one thousand to two thousand dollars के अराउंड पर मंथ जनरेट कर रहे हैं। मेरा मेन फोकस हमेशा से यही रहा है कि जो भी आपका बिज़नेस हो ना, तो वो आपको मंथली इनकम दे रहा हो, ठीक है। आ, ये ना हो कि आपने एकदम से बल्क में पैसा कमाया फिर आप फारिग बैठे हुए पूरे दो साल के लिए, सही है। तो आ, ये था जी मेरा intro शॉर्ट सा।
तो जी अब आ जाते हैं कि कोर्स लॉन्च करने की वजह क्या है। जब मैं ऑलरेडी एक अच्छी खासी इनकम जनरेट कर रहा हूँ ख़ुद से अपने लिए, तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कोर्स लॉन्च करने की, और ये सवाल आपके जहन में आना भी चाहिए। इसकी जी हैं तीन रीज़न्स। नंबर वन रीज़न ये है कि मार्केट गैप। Pakistan के अंदर एक बहुत बड़ा मार्केट गैप है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मेंटोर्स कहने को तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन रियल में मेंटोर्स बहुत कम हैं जिनके ख़ुद के एस्टेब्लिश्ड स्टोर्स या बिजनेसेस हों, ठीक है। ख़ुद उनको, ख़ुद उन्होंने भी छोटी मोटी वीडियोस देखी होती हैं, छोटे मोटे कोर्सेज़ किए होते हैं, उसके बाद वो मेंटोर बन जाते हैं। और यही वजह है कि लोगों का काफ़ी हद तक एतमाद उठ चुका है ट्रेनिंग से, मेंटोरशिप से, इन सब चीज़ों में। मैं वो सब चीज़ें बहाल करने आया हूँ और ये काफ़ी बड़ा मार्केट गैप है जो कि इंशाअल्लाह मैं कवर करूँगा। सेकेंडली जी, इतना तजर्बा और एक्सपीरियंस ये सब कुछ मैंने कब्र में तो लेके जाना नहीं है, तो इससे बहुत अच्छा है इसको मैं शेयर कर लूँ। एंड लास्टली मेंटल सेटिस्फेक्शन, ठीक है, एक uh, आप कह लो कि सेंस ऑफ अकम्पलिशमेंट। कामयाब आदमी वो होता है जो ख़ुद तो कामयाब हो, लेकिन उसके इर्द गिर्द जो लोग हैं वो भी कामयाब हों, ठीक है। अकेले तो अकेले अकेले तो हर बंदा ही कामयाब हो जाता है, सक्सेसफुल हो जाता है, लेकिन असल में कामयाबी तो यही है ना कि आपके इर्द गिर्द आपका मुल्क, आपके लोग, वो भी आपके साथ कामयाब हों। तो मैं एटलीस्ट अपना जो शेयर है, अपना जो पार्ट है, वो प्ले कर इसमें करना चाहता हूँ। अच्छा जी, तो अब आ जाते हैं मेरी कमिटमेंट्स। इस कोर्स से, इस कोर्स को करने के बाद, इस ट्रेनिंग को लेने के बाद आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए, ठीक है। तो जी फर्स्ट ऑफ ऑल ये है टू द पॉइंट ट्रेनिंग। इसके अंदर कोई कहानियाँ नहीं है, ठीक है, ये कोई सौ सौ घंटे का कोर्स नहीं है। इसके अंदर टू द पॉइंट बात की है, जो वर्किंग फार्मूलाज हैं वो शेयर किए हैं जो कि प्रैक्टिकली और असल में यूज़ होते हैं। ये नहीं है कि प्रोडक्ट हंटिंग के दस दस वीडियोज़ हैं, ठीक है, एक वीडियो होगी, एवरग्रीन फार्मूला होगा, और अगर उसके अंदर लेटर ऑन कोई डेवलपमेंट होती है तो वो भी शेयर की जाएगी वक्त के साथ साथ। इसी तरीके से जो आपके सोर्सिंग है, सोर्सिंग के लिए एग्जैक्ट जो सप्लायर मैं यूज़ कर रहा हूँ अपने स्टोर्स के लिए वो शेयर करूँगा। जो जो चीज़ें प्रैक्टिकली मैं अपने स्टोर्स के लिए यूज़ कर रहा हूँ वो सब की सब मैं शेयर करूँगा और टू द पॉइंट बात होगी, ठीक है। इसके अंदर कहानियाँ और जो है ना हवा में बातें नहीं होगी कहीं पर भी। आ, मैंने ये जहन में रख के इस ट्रेनिंग को डिज़ाइन किया है कि आ, जो बंदा है उसको, उसने फ़र्स्ट टाइम Shopify का नाम सुना, जो मेरा जो बंदा मेरा कोर्स ले रहा है, और उसके पास एक लिमिटेड बजट है, ठीक है। तो लिमिटेड बजट के अंदर हम लोग कैसे एक सेवन फिगर स्टोर को डेवलप करते हैं, ठीक है, वो सारी जर्नी कैसे हम लोग तय करते हैं, वो सब कुछ इस ट्रेनिंग के अंदर डिस्कस किया गया। और फिर आ जाते हैं जी सपोर्ट की तरफ। सपोर्ट आपको मेरी तरफ से ट्वेंटी फोर सेवन मिलेगी, ठीक है। लेकिन आपने कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है, मैं इंशाल्लाह अपना WhatsApp नंबर भी शेयर करूँगा। कुछ चीज़ों का आपने ज़हन में रखना है कि आपने कॉल नहीं करनी फजूल में। जो भी आपकी क्यूरी है आप उसको डिटेल में लिखें, ठीक है, और या मुझे WhatsApp कर दें या मुझे ईमेल कर दें, और मैं उसको एज़ क्विकली एज़ पॉसिबल उसको रिस्पॉन्ड करूँगा। आ, ऐसा मामला नहीं होगा कि आपने मैसेज किया और उसका रिप्लाई नहीं आया, कभी भी ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो आपका हाथ पकड़ के मैं आपको इस पूरा का पूरा स्टोर डेवलप करवाऊँगा, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है, ठीक है जी। अब हम इस ट्रेनिंग के अंदर हम लोग पूरा जो स्टोर है उसको फ्रॉम फ्रॉम लेवल ज़ीरो, ठीक है, उसको हम स्क्रैच से पूरा ज़ीरो से लेके all the way to scaling and flipping, ठीक है, इंशाल्लाह पूरे का पूरा जो स्टोर उसकी जो सारी जर्नी है वो सब की सब शेयर की जाएगी लाइव, ठीक है, कोर्स के अंदर। इसके अलावा जो मेरे स्टोर्स की कैंपेन सेटअप्स हैं, जो फेसबुक की कैंपेन्स हैं, एक सेवन फिगर जो स्टोर है उसकी कैंपेन्स कैसे कैसी हैं दिखने में, उन उन पे आ, उनके अंदर क्या पैरामीटर्स को देखा देखा जाता है, क्या स्ट्रेटजीज़ को यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो उस लेवल तक पहुंचने के लिए लाइव एनालिसिस हुआ करेगा उसका रेगुलर बेसिस के ऊपर, ठीक है। इसके अंदर कोई भी हवाई बात नहीं होगी, ठीक है। इसके अंदर सारी की सारी जो बातें हैं, जो सारी की सारी ट्रेनिंग है वो फोकस्ड है प्रैक्टिकलिटी की तरफ, ठीक है। और जितने भी मेरे स्टूडेंट्स होंगे उन सब का एक प्राइवेट फेसबुक का ग्रुप होगा और उसके अंदर मैं हाईली एक्टिव होऊंगा। मेरी कोशिश होगी कि जल्द अज़ जल्द जैसे ही कोई क्यूरी आती है उसको फ़ौरन क्विकली रिस्पॉन्ड किया जाए। लेकिन आपने भी अंडरस्टैंड करना कि समटाइम्स थोड़ा सा डिले आ सकता है, ठीक है, लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं होगा कि आपकी कोई क्यूरी पड़ी रहेगी और उसको रिस्पॉन्ड नहीं किया और मैं ख़ुद से ख़ुद उस उधर रिस्पॉन्ड करूँगा, ठीक है। और जी सबसे आखिर में जो हमारे अभी करंटली एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अगले आने वाले तमाम बैचेस जो हैं वो फ्री हैं, कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट उनसे कभी भी नहीं ली जाएगी। अच्छा जी, तो अब आ जाते हैं introduction to drop shipping. Drop shipping है क्या बेसिकली? तो वो तमाम लोग जो कि ऑलरेडी फेमिलियर हैं इस मॉडल के साथ आ, वो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। तो बेसिकली ड्रॉप शिपिंग के अंदर होता ही है कि कस्टमर आपके ऑर्डर आपके स्टोर के ऊपर ऑर्डर प्लेस करता है, वो ऑर्डर ऑटोमेटिकली जो सप्लायर है आपका उसको मिलता है, वो उस ऑर्डर को ख़ुद से ही फुलफ़िल करता है और कस्टमर के मेंशन एड्रेस के ऊपर उस ऑर्डर को शिप कर देता है, ठीक है। तो ये सारे का सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होता है। आप प्रोडक्ट जो है कहीं से भी उठ, उसको उठा सकते हैं, चाहे वो अली एक्सप्रेस हो, चाहे वो कोई सा भी सी जे ड्रॉप शिपिंग हो, कुछ भी हो, वहाँ से आपने सिंपली प्रोडक्ट को अपने स्टोर के ऊपर अपलोड करना, आ, फिर आपने ट्रैफिक जनरेट करनी है किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, चाहे वो फेसबुक हो, गूगल हो, टिकटॉक हो, कहीं से भी आपने ट्रैफिक जनरेट करनी है। वो ट्रैफिक आपके स्टोर के ऊपर आएगी, ऑर्डर प्लेस करेगी और जो सप्लायर है वो ऑटोमेटिकली आपका ऑर्डर फुलफ़िल कर देगा। आ, ये है जी बेसिकली इसका शॉर्ट सा intro. इसके अंदर हम फुल डिटेल के अंदर इंशाल्लाह कोर्स के अंदर बात करेंगे।
अच्छा जी, अब तो ज़रा इसके बेनिफिट्स डिस्कस कर लेते हैं। जो भी कारोबार है उसके ऑब्वियसली कुछ बेनिफिट्स होते हैं, कुछ उसके कॉन्स होते हैं। तो कोई भी कारोबार स्टार्ट करने से पहले आ, हमेशा जो स्मार्ट लोग हैं वो पहले उसके बेनिफिट्स देखते हैं, फिर उसके डिसएडवांटेजेस वगैरह देखते हैं। आ, अगर तो बेनिफिट ज़्यादा हैं तो उसको परसू करते हैं, अगर बेनिफिट्स कम हैं और कौन ज़्यादा हैं तो उसको अवॉइड करते हैं। तो बेसिकली इस Dropshipping के अंदर हमारी इन्वेंट्री की कॉस्ट नहीं है, ठीक है। ऑर्डर आया, हमने वो ऑर्डर पे सप्लायर को पहले पे किया, उसके बाद उसने वही ऑर्डर आपका शिप कर दिया आपके कस्टमर तक। तो इसके अंदर आपको इन्वेंट्री बल्क में परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जैसा कि आपको प्राइवेट लेबल के अंदर या होलसेल मॉडल के अंदर अमेज़ोन के आपको ज़रूरत होती है कि आपने इन्वेंट्री परचेज़ करनी है, ठीक है। और लेटर ऑन रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है क्योंकि आपकी अगर वो इन्वेंट्री ना निकले, ठीक है, तो वो आप फंस जाते हो आप उसके अंदर एक लूप के अंदर, ठीक होगा। तो ये है जी इसका एक फ़ायदा। सेकेंडली इसके अंदर बहुत कम बजट Required है as compare to other businesses. Budget come Required है लेकिन इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल प्राइवेट लेबल के अंदर आपको fifteen to twenty five K के अराउंड आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए, ठीक है। लेकिन इसके अंदर आप जस्ट थाउजेंड डॉलर्स के अंदर अंदर भी आप स्टार्ट कर सकते हो। अब पोटेंशियल वाइज अगर आप देखो तो जो प्राइवेट लेबल है उसको एक अरसा लग गया था डेवलप होने के लिए, लेकिन Shopify फ़ौरन से डेवलप हो जाता है। जो प्राइवेट लेबल है लेटर ऑन वो भी फ्लिप हो जाता है, लेकिन वो काफ़ी टाइम लेता है। Shopify जो है वो एज़ कंपेयर टू that बहुत कम टाइम लेता है और एक फ्लिपेबल एसेट है। और तीसरा इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये ऑटोमेशन, मतलब ये कि आपका सब सारे का सारा काम ऑटोमेटिक हो रहा है। स्टार्टिंग के अंदर ऑब्वियसली आपको मेहनत करनी पड़ेगी स्टोर को डेवलप करने के लिए, उसको ऑप्टिमाइज़ करने के लिए, उसको स्टैब्लिश करने के लिए, लेकिन वो बस वन टाइम मेहनत है, उसके बाद ऑटोमेटिक है। कस्टमर ऑर्डर प्लेस करेगा, आपने कैंपेन्स रन करनी, कैंपेन से कस्टमर आया, कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस किया, आपका ऑर्डर जो है वो सप्लायर ने फुलफिल किया, ये सारे का सारा प्रोसेस ऑटोमेटिकली चलता रहता है और आपकी बड़ी कम मैनुअल इंटरवेंशन Required होती है। और सबसे बड़ा जो फ़ायदा इसका मुझे ये लगता है कि ये आपका, आप रिमोटली इसको कहीं से भी मैनेज कर सकते हो। ज़रूरत नहीं है कि आप एक कोई ऑफिस बनाओ, ठीक है, या कोई एक फ़िक्स स्केड्यूल रखो कि हाँ जी इतना इतनी देर मैंने इसको देनी है इस कारोबार को। नहीं, इस इसको आप रिमोटली कहीं से भी मैनेज कर सकते हैं। लैपटॉप लाइफ लाइफ स्टाइल है, ठीक है। और लास्टली एवरग्रीन। एवरग्रीन से मुराद मेरी ये है कि अभी अभी आपने नोटिस किया होगा Amazon drop shipping, Walmart drop shipping, अभी इनमें काफ़ी बूम आया था कुछ अर्सा पहले, लेकिन अब वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। लेकिन Shopify कंसिस्टेंटली एक लंबे अरसे से चला जा रहा है। प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी सी कम हुई है क्योंकि कंपटीशन इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली इस ट्रेनिंग का और उस मेंटोरशिप का मकसद ये है कि मैं आपको खुद से बताऊंगा कि आपने कंपटीशन को बीट डाउन कैसे करना, ठीक है, और कैसे आपने जो अपने कंपेटिटर्स हैं उनको सरपास करना। तो ये एवरग्रीन है, काफ़ी अरसे से चल रही चल रहा है और, और आगे भी इंशाल्लाह चलता ही रहेगा।
तो जी अब आ जाते हैं Challenges के ऊपर। Shopify Dropshipping के अंदर हमें क्या क्या Challenges फेस करने पड़ते हैं, ठीक है। ट्रेनिंग के अंदर इन तमाम Challenges का solution शामिल है, लेकिन बेसिकली इस इस डेमो वीडियो के अंदर ही आप जो मैं बेहतर समझता हूँ कि आप उन Challenges से पहले ही अवेयर होंगे क्या क्या Challenges हमें फेस करने पड़ सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जी एड अकाउंट डिसेबल, ये काफ़ी फ्रिक्वेंट होता है स्टार्ट के अंदर, क्योंकि फेसबुक को हम पता नहीं होता ऑब्वियसली कि आप एक लेजिट बिजनेस हैं, ठीक है। तो जब तक आपकी एक पेमेंट हिस्ट्री डेवलप होती है फेसबुक के साथ, तब तक फेसबुक जो है वो काफ़ी तंग करता है। तो इसके अलावा इसका solution यही है कि हम लोग हमारे पास डिफरेंट एक तो कुछ गाइडलाइंस हैं, सेट ऑफ रूल्स हैं जो कि हम फॉलो करते हैं एड अकाउंट डिसेबल डिसेबिलिटी से बचने के लिए। प्लस हमारे पास सेवरल अदर सोर्सेज भी हैं जिनके थ्रू हम लोग ट्रैफिक लेके आ सकते हैं। फिर है जी पेमेंट मेथड सस्पेंशंस, जैसे आपका पेपॉल है, स्ट्राइप है, ठीक है, ये कभी भी डिसेबल हो सकते हैं, ठीक है। एज अ पाकिस्तानी ये हर्डल हमेशा रहेगी। अब अगेन हम लोग कुछ सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करते हुए उनको अवॉइड कर सकते हैं, डिले कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये रिस्क हमेशा से रहता है। प्लस रिस्की मॉडल है ये, ऑब्वियसली हर बिज़नेस के अंदर कुछ ना कुछ रिस्क तो इन्वॉल्व होता है, क्योंकि बिज़नेस जो है वो तमाम तर बेस होता है प्रोबेबिलिटीज़ के बेस के ऊपर। मेंटोरशिप के साथ एक बिज़नेस को कामयाब करना करने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाती है। तो रिस्क तो इसके अंदर है, लेकिन ये एक कैलकुलेटेड रिस्क है। और lastly setting up is time consuming, ठीक है, मतलब आपने पूरी कंपनी फॉर्म करनी है, कंपनी फॉर्म करने के लिए आपको फ़ोन नंबर चाहिए, फिज़िकल एड्रेस चाहिए, ठीक है, सारी आपकी जो कंपनी सेटअप, पेपॉल सेटअप, ठीक है, स्ट्राइप सेटअप, इन सारे ये पेमेंट मेथड्स को क्रिएट करना, कंपनी को फॉर्म करना, फिर उसके बाद स्टोर को जो है उसके ऊपर उसकी जो थीम है उसको ऑप्टिमाइज़ करना, पूरे स्टोर को ऑप्टिमाइज़ करना, मतलब ये सारा कुछ जो है ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन ये सब का सब स्टार्टिंग के अंदर ही है। एक दफ़ा आपने पेमेंट मेथड्स क्रिएट कर लिए, उनको इंटीग्रेट कर लिया, स्टोर को ऑप्टिमाइज़ कर लिया, उसके बाद फिर आपका हार्डली दिन का एक या दो घंटे आपको Required होंगे, लेकिन शुरू में आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम और एफर्ट पुट इन करनी पड़ेगी। अच्छा, तो अब मिनिमम Investment Required डिस्कस कर लेते हैं। नॉर्मली तो Shopify स्टोर डेवलप करने के लिए दस हज़ार से पंद्रह हज़ार डॉलर चाहिए होता है, लेकिन मुझे अब काफ़ी एक्सपीरियंस हो चुका है और वो सारा एक्सपीरियंस मैंने शेयर करूँगा। तो अगर आप मेरे फुटप्रिंट के ऊपर चलेंगे तो आपको मिनिमम फाइव हंड्रेड डॉलर्स चाहिए, क्योंकि प्रोडक्ट टेस्टिंग के अंदर नॉर्मली मैं वन हंड्रेड डॉलर्स के अराउंड प्रोडक्ट को टेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसलिए आपको फाइव हंड्रेड डॉलर जो है कम अज़ कम आपकी पॉकेट के अंदर होना चाहिए अगर आपने Shopify का स्टोर स्टैब्लिश करना है, ठीक है। तो इस फाइव हंड्रेड डॉलर्स के अंदर वन फिफ्टी डॉलर्स जो है वो आपकी सेटअप कॉस्ट है, जिसके अंदर आप यूके का मोबाइल नंबर और एड्रेस परचेज़ करेंगे ताकि आप अपनी कंपनी फॉर्म कर सकें। कंपनी आपको क्यों चाहिए? पेपॉल और स्ट्राइप बनाने के लिए, ठीक है। पेपॉल और स्ट्राइप क्यों चाहिए? क्योंकि आपने पेमेंट लेनी है कस्टमर से, ठीक है। तो ये आपका जो सेटअप कॉस्ट है उसके अंदर वन फिफ्टी डॉलर जो है उसके अंदर आपकी कंपनी बन जाएगी, पेपॉल बन जाएगा, स्ट्राइप और वाइस ये सब बन जाएगा। बाकी आपका जो मेन बजट स्पेंड हो रहा होता है वो आपका एडवर्टीजमेंट के ऊपर स्पेंड हो रहा होता है, क्योंकि Shopify की अपनी ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं होती है।
तो इसलिए आपका एडवर्टीज़मेंट के ऊपर आपका मेन बजट जो है वो स्पेंड होता है, ठीक है। तो वो आपको कम अज़ कम यह फाइव हंड्रेड डॉलर्स चाहिए होता है, मिनिमम फाइव हंड्रेड डॉलर्स आपको Required होता है, ठीक है जी। अच्छा जी, तो अब चलते हैं इस वीडियो के मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट की तरफ, ठीक है, कि कौन से लोग हैं जिनको Shopify Dropshipping से दूर रहना चाहिए। इसमें जो पहला पॉइंट है कि मिनिमम बजट Required, इसका तो solution हो सकता है, वो लोग ये ट्रेनिंग ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि लेटर ऑन वो फ्रीलांसिंग सर्विसेज प्रोवाइड करके इस ट्रेनिंग के बाद फंड्स रेज करके Shopify store आराम सुकून से क्रिएट कर सकते हैं। और फ्रीलांसिंग से ये बजट रेज करना कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, और वो सम, वो तमाम चीज़ें जो जिन जिन पर आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं वो सारी की सारी चीज़ें इस कोर्स के अंदर आपको ऑटोमेटिकली सिखाई जाएंगी। लाइक कंपनी सेटअप के ऊपर पूरे पूरे लोग कंपनीज फॉर्म करके बैठे हुए हैं, फेसबुक एडवर्टीज़मेंट के ऊपर हाँ, लोग एजेंसीज क्रिएट करके बैठे हुए हैं, ठीक है। तो इवन ऑल अलोन पेपॉल ही बना बना के अगर आप लोगों को दे दोगे उस पर भी आपको अच्छा खासा आप रेवेन्यू कमा सकते हैं और लेटर ऑन अपना स्टोर डेवलप कर सकते हैं। तो उनके लिए भी ये कोर्स हलाल है, कोई इशू नहीं है। लेकिन वो लोग जिनके अंदर पेशेंस नहीं है, ठीक है, जो जिनकी एक्सपेक्टेशंस रियलिटी के ऊपर बेस नहीं करती, जो ये सोच रहे हैं कि आज हमने कोर्स लिया, कल हमने स्टोर बनाया और परसों हमने लैम्बो ले ली, ये पॉसिबल नहीं है। जो भी बिज़नेस है वो आपका पेशेंस मांगता है, ठीक है, एफर्ट मांगता है, एनर्जी मांगता है, ठीक है। या तीनों चीज़ें आप लगाओगे तो ये एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन पाओगे। अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो फिर आप Shopify तो क्या कोई भी कारोबार जो है वो आप नहीं कर सकते। फिर है जी लोन्स, लोन्स के तो मैं स्ट्रिक्टली खिलाफ खिलाफ़ हूँ, ठीक है। आ, कुछ लोग होते हैं वो ये सोचते हैं कि हम चलो हज़ार बारह सौ डॉलर का लोन ले लेंगे, उसके बाद आ, हम लोग आ, उसको Shopify का स्टोर डेवलप करके पैसे कमा के कुछ उसको दे देंगे और बाकी पैसों से हम लोग प्लाज़ा क्रिएट कर लेंगे, प्लाज़ा बना लेंगे, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि जब आप लोन लेते हो तो आप ऑटोमेटिकली स्ट्रेस्ड हो जाते हो, फिर आप एक एक डॉलर के ऊपर आप बहुत देख सुन के आप चल रहे होते हो और आपका फियर ऑफ लॉस इतना बढ़ जाता है, इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि आप फिर कभी भी कामयाबी की तरफ जा ही नहीं सकते, ठीक है। और यही फिर अगला पॉइंट भी है कि आप अपने लॉसेस से बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाते हो, इतने ज़्यादा इतना ज़्यादा आपको डर और खौफ हो जाता है लॉसेस से कि आप जो फ्यूचर के पोटेंशियल प्रॉफिट्स हैं उन उधर तक पहुंच ही नहीं पाते, सोच ही नहीं पाते उस चीज़ का, ठीक है। तो लो जो कारोबार है हमेशा हमेशा अपने ही पैसों से जो है ना होता है। लोन्स के ऊपर कभी कारोबार इतने आराम से मैंने तो स्टैब्लिश होते बहुत कम देखा है, ठीक है। तो लोन्स, क्योंकि लोन्स जो है वो एक्स्ट्रा प्रेशर आपके ऊपर डाल देते हैं, तो लोन्स को प्लीज़ अवॉइड कीजिए, ठीक है। और लास्टली जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप स्टबर्न हो थोड़े से, ठीक है, या आपके अंदर थोड़ी सी वो कहते हैं ना ईगो कि मैं क्यों फॉलो करूँ, ठीक है, मैं अपना रास्ता निकालूंगा, तो भाई तो भी आप ना इस ट्रेनिंग से दूर ही रहें। उसकी वजह यह है कि मैंने ये ट्रेनिंग जो है वो क्रिएट की है बहुत ज़्यादा मेहनत करके, बहुत ज़्यादा पैसा उजाड़ के, बहुत ज़्यादा रातें जाग के, ठीक है, और बहुत से हिट एंड ट्रायल्स के बाद जो मेरा सारा निचोड़ है, पूरा जो एसेंस है, वो मैंने इस ट्रेनिंग में शेयर किया, ठीक है। तो कोई फ़ायदा नहीं है इस ट्रेनिंग को लेने का अगर आपने अपने ही रास्ते पर चलना है और मेरी बात को सुनना नहीं है, अपने ही मंतक को देखना है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है जो चीज़ आप कर रहे हो मैं ऑलरेडी ट्राई करके लॉस उठा चुका हूँ और मैं आपको मना कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऑब्वियसली मेंटोरशिप और ट्रेनिंग लेने का आ, सबसे बड़ा फ़ायदा ही यही है कि आपने अपना खुद कुछ भी नहीं सोचना, आपने वही सोचना जो आपका मेंटोर सोच रहा है, जो वो बता रहा है, और वो आपने वही करना है, ठीक है। आपने वर्ड टू वर्ड, ठीक है, वर्ड टू वर्ड कह रहा हूँ, I repeat कि वर्ड टू वर्ड आपने इस ट्रेनिंग को फॉलो करना है। जो चीज़ें बता रहा हूँ वही करनी है और जो चीज़ें मैं मना कर रहा हूँ उनसे आपने दूर रहना है। जिस प्रोडक्ट से मैं मना कर रहा हूँ उस प्रोडक्ट से दूर रहना है, ठीक है। प्रोडक्ट्स के साथ आपने इश्क आशिकी नहीं खोल लेनी कि अच्छा भाई इस प्रोडक्ट को लॉन्च करें, ठीक है। प्रोडक्ट हंटिंग थोड़ा सा जो है हेक्टिक प्रोसेस है, लेकिन ट्रेनिंग के अंदर मैंने बहुत स्ट्रेट स्ट्रेट वे आपको मेथड बताया जिसके अंदर आप बहुत ईजीली एंड क्विकली प्रोडक्ट्स को ढूंढ लोगे। उसमें आपको महीनों नहीं लगेंगे, बहुत कुछ दिन लगेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस आपने रखना है उसके अंदर और वर्ड टू वर्ड, ठीक है, आपने ट्रेनिंग को फॉलो करना है। उसके बाद जो काफ़ी हद तक आपकी जो प्रोबेबिलिटी है सक्सेस की वो ऑलरेडी इंक्रीज़ हो गई है, ठीक है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर ट्रेनिंग के अंदर। तो I hope कि सारी वीडियो जो है आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, साबित हुई होगी और आपके लिए डिसीजन लेने में काफ़ी आपके लिए उसने हेल्प की होगी कि रैदर वेदर आपको ये ड्रॉप शिपिंग बिजनेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक हो गया। तो इंशाल्लाह मिलते हैं ट्रेनिंग के अंदर। अल्लाह हाफिज़।